तो शादी तए हो गई वो एक राजकुमारी है बड़ा कारे क्रम आयोजित किया गया वहां का हर व्यक्ति छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा सभी लोगी कठे हुए भारत में ये परंपरा है कि दूलह अपने लोगों के साथ आता है आम तोर पर आप देखेंगे कि वो गोड़े पर सवार होकर आएगा और वो अपनी दूलत दिखाएंगे और दूलह के लोग अच्छे से तयार होकर दिखावा करते हैं कि वो दूलहन के पक्षते कैसे बेहतर है पर शिव के सर पर जटाएं थी बाल उलजे हुए सिर से पाव तक राक एक हाथी जिसे अभी अभी मारा गया है उसकी खाल पहने हुए जिससे खून टपक रहा था और वो पूरी तरह मधोश थे बिलकुल मधोश और उनके सभी साथी वो सभी टेडे मेडे प्राणी थे वो मानव रूप मे नहीं थे और कोई भी उनके शोर को समझ नहीं पा रहा था वो ऐसी भाषा बोल रहे थे जिसे कोई नहीं समझ पा रहा था और मीरा पारवती की मा ने दुलहे की ओर देखा और उन्होंने फिर से कहा ओ मा ओ नहीं और बेहोश हो गई तब पारवती ने शिव से विंती की मेरी मा के लिए बहतर रूप धारण कीजे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे दिखते हैं बिल्कुल भी नहीं मैं बस आपको इसी तरह चाती हूँ पर मेरी मा के लिए थोड़ा सुन्दर रूप दिखाईए शिव ने कहा ठीक है और एक बहुत सुन्दर रूप धारण किया अच्छे कपड़ों वाला रूप फिर जब वो आए तो लोग बोले ये सुन्दर मूर्ती हैं यानि आज तक का सबसे सुन्दर व्यक्ती वो 9 फीट लंबे थे कहते हैं कि जब वो खड़े थे तो वो घोडे के सिर्द तक उंचे थे ऐसा कई शास्त्रों में लिखाया जब वो दक्षिन में आए तो लोग बोले कि वो एक औसत महिला की उचाई से दो गुने लंबे हैं आम तोर पर दक्षिन भारत की महिला हैं काफी पहले दक्षिन भारती महिला हैं आम तोर पर साड़े चार से पाँच फीट, पाँच फीट से कम होती थी तो उन्होंने कहा कि वो एक औसत महिला से दो गुने लंबे हैं, ऐसा बताया गया वहाँ लोगोंने कहा कि वो घोडे के सिर्टकूंचे हैं तो लगभग नौ फूट लंबा व्यक्ति, सबसे खूपसूरत व्यक्ति और सभी उनकी उपस्थिती में हैरान थे फिर वो आकर बैठे, शादी होने वाली थी जब भारत में विशेश रूप से इस तरह की शादियां होती हैं तब दुलह और दुलहन के पूरवजों का नाम बड़े गर्व से लिया जाता है क्यों उनके पूरवज कौन है, उनका खून कितना शुद्ध है, वगरा वगरा तो दुलहन के लिए शानदार बाते कहीं गई, उनके पिता पहाड के राजा थे और काफी कुछ कहा गया फिर वो बोले, दुले के बारे में बताएं, शिव चुपचाब बैठे रहे, कुछ नहीं बोले उनके कोई भी रिष्टेदार नहीं थे, जो कोई भाषा बोल सकते थे, उनके साथ मौझूद दूसरे प्राणी अजीब आवाजे निकाल रहे थे तब दुलहन के पिता बुरा मान गए, बिना पूरवजों के इस व्यक्ति से मेरी बेटी कैसे शादी करेगी कोई नहीं जानता कि ये कहां से आया है, इसके माता-पिता कौन है, इसका वन्ष क्या है, मैं इसे अपनी बेटी कैसे दूँ, वो गुस्से में उठ खड़े हुए तब एक रिशी थे, नारद, जिनके पास एक तारवाला यंत्र, एक तारा था, वो बस टैंग, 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 करते रहे राजा को और भी गुस्सा आया, आप एक तारा क्यों बजा रहे हैं? नारद ने कहा, यही उनका वंश है, उनके पिता नहीं है, उनकी मा भी नहीं है, तो उनकी बुनियादी क्या है? टैंग, ध्वनी ही उनकी बुनियाद है, वो बस एक कमपन से पैदा हुए है, उनके ना तो माता पिता हैं, नहीं कोई वंश तब राजा चिड़ गए लेकिन शादी हो गई